सुजाहिन दोस्तों आप सभी को मकर सकरांती की धेरो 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 सारी सुबकाम नहीं तो कैसे आप लो बिएट फस्तियर डॉक्टर राम अनुर लोया अवज इनुश्टी के स्टुडेंट से कुछ खास बात करनी है देखें यह सचा है कि अभी तक आपने पभाई बच्चों नहीं किया होगा क्योंकि म्मट उनके पास बुक्स ना हो गाइड कि वह कैसे स्टार्ट क्रें तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ importance points बता रहा हूँ जहां से आप अपने बढ़ाई सुरू करें और वही से सुरू करें और ये इतना ज्यादा important है कि कम से कम हर साल 20 नंबर के आपके प्रस्थ इसमें से आने हैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ बीएड फस्तियर फस्थ पिपर नॉलेज एंड करिकुलम ग्यान एवं पार्ठिकरम की इसमें एक point आता है जिसको कहते है वाद इंगलिस में कहते है इसम चार वाद मुख्यता चार वाद हैं आपके syllabus में और इन चार वादो के नाम जांजिए फिन में आपको को दिखाँगा की आज से 4-5 साल के पेपर दिखाँगा और आपको ये बताऊंगा की कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो पहले उन चार वाद'ों के नाम दालने है सबसे पहला वाद है अधर वाद्वाद और इंग्लिस में कहते है रेघ्विटीजु यह चार मुख्य वात्थ बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉटेंट है, जिन फोसे हैं इन चार शार हैं मेरे की फोर dziहां हैं इकी कॉशन में //में निए प्रहले इéchंगे, सबसे पहले 2020 का ये प्रश्न पत्र देख्या हुआँ, दोस्टो 2020 का प्रश्न पत्र आपके सामने और इसमें आप देख सकते हैं जो पहला प्रश्ण vapor नबर यहां से आधर्थ वात के ऊपगे इनी से मिल गया, यह हो गया सक्षन A, US dak के सवाल आगया अब चलिए मूफ करते हैं दोस्तों सेक्षन बी की तरफ सेक्षन बी को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको यहां पर थार्ड कोश्चन दिखेगा परियोजनवादी सिख्षा के उद्देश मतलब प्रयोजनवाद के उद्देश और यह आठ नंबर म की पेक और सवाल पूछा गया कि प्रकिर्टिवाद की उसे छड़विद्यग क्या होनी चाहिए सक्षेनल बी में भी प्रकिर्टिवाद मैंने ऐब देखेंगे दो पर में आपका 25 नंबर का सवाल इनी चार वादों से अब आईए चलते हैं 2020 की कोश्चन पेपर की तरफ पर पीस में भी इसी प्रकार का प्रशन पूछा गया था सक्षन ए में देखेंगे तो यहां पे लिखा था परियोजनवाद का साब्दिक अर्थ क्या है कि वाट इस डालिट मीनिंग औफ प्रागमेटिजम एक नंबर का प्रशन यह आ गया सेक्षन बी में आप देखेंगे प्रियोजनवादी सिख्षा दर्सन का मुल्यांकन केजिए तो दो प्रशन आ गया है आपको यहां पर प्रकिर्टिवाद और प्रियोजनवाद दोनों पूछ लिया गया आठाट नंबर में 16 नंबर यहां अभी हो गया यानिकि 17 नंबर का प्रशन यहां हो गया अभी रु सब्सक्राइब दिसक्राइब इंपोर्टेंस एंड कंट्रिबूशन अफ आइडिलिज्म सेक्षण सी में 15 नंबर का सवाल पूछा गया ता और सेक्षण सी में एक और सवाल पूछा गया सात्वा कोशन कि यथा अरतवादी सिख्षा के गूने वंदोस्की संचिप इसमें आगया 47 कुड यू बिलीब गाइस कि एक ही पेपर में इन चार पॉइंट से 46 नंबर के परशना है जस्ट लुक इट हाव इंपोर्टेंट इस कोशन आर बिल्कुल इसकी नहीं करना खतम करेंगे इसको खतम करेंगे मैक्सिम इन त्री देस्ट इस ओल फोर इज्म य इसक वाद करेंगे इसक्षे सवाल पुछा गया तक याथार्तवात का क्या सार्थक सिक्षा विवस्ता है इसरियलिजम इस्रियलिज्म इस रिवलेंट देखें यहाँ पर आगे पूछ लिए आदर्सवाद से भी दो नंबर यहां हो गये 2019 में दोस्तों चलिए मूफ करते ह है section B की तरफ section B में आप आएंगे तो देखें कि section B में कि इससे कितने प्रश्न बने हैं दोस्तो इससे section B में प्रश्न आपकी बने हैं एक प्रश्न तो यहां बना कि प्रियोजन वाद से आप क्या समझते हैं what do you mean by pragmatism एक सवाल आपको यहां पर अत्वा में फिर से पुछा गया है कि प्रकृतिवाद का अर्थ क्या है वाट इस दमीन बाइन नेचुरलिजम ठीक है प्रकृतिवाद का क्या अर्थ है यहां पर दो प्रशन आ गए और चलिए देखते हैं सेक्षल सी में कोई प्रशन इससे नमर वहां आ गया तो कितने दो दोस्तों हो गए तैतीस नमर का प्रशन फिर इस बार इससे आ गया तो दोस्तों अब ख़तम कर देंगे अगर आपको देख लीजिए उसके बाद फिर हम बात करेंगे कि इसको पढ़ना कैसे और इसको करना क्या है चलिए बहुत सॉटली ठी जली जली मैं देख ले रहा हूं कहीं छूट ना जाए ठीक 2018 में यहां पर पूछा गया था कि यह थारत वाद से आप क्या समझते हैं ठीक है यहां पर एक और सवाद यहां पर आ गया था और उसके बाद नीचे आप देखेंगे आधर सवाद का अर्थ बताईए सेक्शन B म खतम करेंगे एक request के साथ कि मैं तो इसका answer बताऊंगा definitely बताऊंगा अगले चार दीनों के अंदर इन चारो बात को खतम करेंगे लेकिन मेरी request आप से यह है कि आप चाहे किसी भी यूटुबर से चाहे Google से चाहे बुक से या कहीं से भी प्लीज आप इन चार बादों के self notes ब जूड जाए क्योंकि अब regular basis पे daily आपको ऐसे classes मिलेंगे मैं आपके notes चेक करूँगा कि आपने कैसा लिखा है मैं अपनी notes आपको दूँगा आप प्लीज इन चार वादों को खतम कर लेते हैं अगले चार दीनों में आप प्रॉमिस करिए कि आप इसके self notes जरूड करेंगे आपको मैं आपसे request करूँगा प्लीज आप चैनल से जुड़ जाए और मेरा वादा है आपसे एक महीने के अंदर आपके जितने भी important questions है उसको खतम करेंगे और अच्छे तरीके से serial wise unit wise पूरे आपको बीट first year को खतम करेंगे और मेरा target है दोस्तों कि जब आपका exam आपको कोई टेंशन ना रहा है आप आराम से सुकून से सोएं बस एक पर पेपर देखें और जाकर आराम से लिखके हैं मतलब टेंशन के साथ ऐसा नहीं होता है लास टाइम बच्चों के साथ यही problem हो गए थी कि हम promote होने की चक्कर में और so many things was going on the last year so बच्चे परिशान हो क्योंकि मैं जब YouTube खोलता हूं तो उनके सुरू के आधे तो ऐसे निकल जाते हैं कि अब तक आप चैनल पर नई हैं तो subscribe करिए मैं यह सारी चीज़ से बाद में कहता हूं इसलिए कहता हूं कि मेरा जो purpose है मैं अप मेरी जो research है वो मैं दिखा दूँ आपको अच्छा लगेग ट्रड़े वीडियो बनती है तो उतने ज्यादा subscriber नहीं है अगर खुशी होगी मुझे खुशी होगी जितने ज्यादा अगर आप मुझे support करेंगे अपने दोस्तों को कहेंगे वह subscribe बरे तो प्लीस आप अपने दोस्तों से करिए college group में जितने भी आपकी पास group से उसमें share कर बनाएंगे मैं भी इस पर नोट्स बनाऊगा मैं भी अपने नोट्स आपके साथ शेयर करूँगा मगर पहले मुझे आपके नोट्स देखने तो नोट्स बनाईए टेलिग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में क्लिक करिए जॉइन करिया और वहां मुझे नोट्स भेजिए ठ दोश्तों अच्छा रगा मुझे आप से आथ यह जनकारी शेयर करके जय हिन जय भारत